Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं जो भी Delhi University के स्टूडेंट हैं सेमेस्टर थ्री के अंदर बीकॉम ऑनर्स कोर्स में, उन सभी के पास एक सब्जेक्ट हैगा Business Mathematics. उसका एग्जाम अब बहुत ही नियर है इन सभी स्टूडेंट का जो भी Delhi University में है, बहुत ही जल्द इसका एग्जाम आने वाला है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर कि आपके किस टाइप के क्वेश्चन आपके इस सब्जेक्ट में से एग्जाम में आते हैं, क्या सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं या कोई थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी आता है इस सब्जेक्ट में। बाकी यही सारी चीज़ें, कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ये सारी चीज़ें कवर करते हुए हम चलने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इस टाइप के और कंटेंट के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि पहले ये सब्जेक्ट जो था वो था सेमेस्टर फाइव के अंदर। तो पहले के एग्जामिनेशन उसी सेमेस्टर फाइव में हुए थे जो कि सेवेंटी फाइव मार्क के हुए थे, थ्री आवर्स के लिए हुए थे। लेकिन अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इस सब्जेक्ट को उठाकर शिफ्ट कर दिया है थर्ड सेमेस्टर में, और अभी तक न्यू एजुकेशन पॉलिसी में सेमेस्टर थ्री का एक भी अटेम्प्ट नहीं हुआ है। तो जो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ, ये किस का है, सेमेस्टर फाइव वाले स्टूडेंट्स का है। लेकिन इससे आपको सिर्फ ये आइडिया लग सकता है कि आपके किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, क्योंकि जो Delhi University है वो सिर्फ मार्क्स की वेटेज बढ़ाई है, ना तो पेपर का फॉर्मेट चेंज होने वाला है, ना किस टाइप के क्वेश्चंस आते थे वो चेंज होने वाला है। लगभग इसी टाइप के आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि क्वेश्चन किस टाइप के हैं। कोई भी ब्लूप्रिंट या कोई भी सैंपल पेपर Delhi University ने नहीं निकाला है, तो आपको इस सेमेस्टर फाइव वाले क्वेश्चन से, क्वेश्चन पेपर से ही आपको एक आइडिया लगाना पड़ेगा। तो चलिए अब देखते हैं इस क्वेश्चन पेपर को। नेम ऑफ द पेपर दिया है Business Mathematics, कोर्स का नाम बीकॉम ऑनर्स ही है, मैक्सिमम मार्क्स ये आपका हंड्रेड मार्क का आता था पहले। तो देखिए इस हंड्रेड मार्क में टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का है, आपको ये भी दिख रहा होगा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन मेथड पर बेस हैगा जिसमें आपको नेट सेविंग निकालनी है, केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन है, ठीक है। साथ में आपको एक बेनिफिट मिलेगा इसमें, इसके सॉल्यूशन भी गिवन है, तो आप उसे क्वेश्चन करके इसे रीचेक भी कर सकते हैं। इसका बी पार्ट हैगा, ये भी मैट्रिक्स पर ही बेस्ड है, बस इसमें मैट्रिक्स अलजेब्रा का यूज करना है, ये भी केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन है। उसके बाद इसका ही सी पार्ट हैगा, ये भी आपका मैट्रिक्स वाले से ही बेस्ड है और केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन आने वाले हैं। तो मैट्रिक्स में से आपका कोई भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, सारे केस बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं। सेकंड क्वेश्चन हैगा आपका, ये देखिए, ये हैगा आपका find the number of boxes of each type should be made in order to maximise the total profit. I think ये आपका अलजेब्रा वाले चैप्टर में से है, जो आपका एलपीपी वाला चैप्टर है ना, लीनियर प्रोग्रामिंग वाला करके चैप्टर है, उसमें से आएगा ये। इसका सॉल्यूशन गिवन है, इसका फिर बी पार्ट भी दिया गया है आपको, ये आएगा बी पार्ट वाले का सॉल्यूशन।
ये आएगा इसका सी पार्ट का सॉल्यूशन। तो देखिए, इससे आपको एक आइडिया लग गया होगा कि सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही नहीं आने हैं, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन दे रखा है, थर्ड क्वेश्चन हैगा जो थर्ड पार्ट हैगा। इसके अलावा कोई भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आने वाला है। ज़्यादातर जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके कैसे आएंगे, केस बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। मतलब आपको एक केस दे रखा होगा और उसमें कोई चीज़ फाइंड करने के लिए बोली होगी, उसको समझकर आपको लगाना होगा कि मैट्रिक्स लगना है, डिटरमिनेंट लगना है, क्या चीज़ लगनी है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन हैगा आपका, ये थर्ड क्वेश्चन भी आपका केस बेस्ड क्वेश्चन ही है। इसमें आपसे क्या पूछा है, यूजिंग कैलकुलस का यूज करके आपको एक्सप्रेशन क्रिएट करना है इलास्टिसिटी और सिटी ऑफ सप्लाई का और इसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। इसके बी पार्ट में आपको unoccupied, find the relationship between profit and the number of unoccupied apartment, ये भी आपका इससे ही कैलकुलस और डिटरमिने डिफरेंशिएशन से बेस्ड है क्वेश्चन। सी पार्ट हैगा इसका, इसमें भी आपको इक्वेशन बनानी है, इन्हीं चैप्टर से बेस है, जो ये आपका कैलकुलस वाला चैप्टर है उसी में से आएगा आपका, ठीक है। ये इसका सॉल्यूशन दे रखा है सिर्फ थर्ड पार्ट का, ए और बी का इसमें आपको सॉल्यूशन नहीं दे रखा है। फिर आएगा आपका ये फोर्थ क्वेश्चन, देखिए ये आपका जो टाइम वैल्यू वाला चैप्टर रहेगा ना उसमें से आएगा, सॉल्यूशन आपको यहाँ पर दे रखा है। बी पार्ट आपका उसी चैप्टर में से है, डेप्रिसिएशन का एवरेज रेट कैलकुलेट करना है। सी क्वेश्चन आपका कंपाउंड इंटरेस्ट का है, कैश प्राइस कैलकुलेट करना है आपको, ठीक है। कुछ के सॉल्यूशन दे रखे हैं इसमें, कुछ के सॉल्यूशंस आपको नहीं दे रखे हैं। ये इसका डी पार्ट हैगा, इसमें आपको amount set aside of each year ये फाइंड करनी है, ये भी उसी चैप्टर में से आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए इससे आपको एक आइडिया लग गया होगा कि आपके जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं सारे केस बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं, एक भी डायरेक्ट क्वेश्चन आपका नहीं आएगा। आपका लक है अगर कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए, वरना ज़्यादातर जो क्वेश्चन आएंगे वो केस बेस्ड क्वेश्चन ही आने वाले हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है, उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रैक्टिस करनी है। साथ में जो आपके मार्क्स वगैरह हैं उनकी वेटेज इसमें नहीं दिखा रखी है, इक्वल मार्क के सारे आपके क्वेश्चन आएंगे, टोटल पांच क्वेश्चन आएंगे आपके सिर्फ 18 18 मार्क्स के, तो आपका वो 90 मार्क हो जाएगा। लेकिन कोई भी फुल फ्लेज क्वेश्चन मुश्किल है आना 18 मार्क का, जो आपके 18 मार्क के क्वेश्चन आएंगे उसके भी काफ़ी पार्ट्स बनकर आएंगे। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है। मे बी आज की ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगी होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसका जो क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर अपलोड कर दे रहा हूं मैं। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको यूट्यूब चैनल का अबाउट सेक्शन या कम्युनिटी पोस्ट वाले सेक्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको ये नोट्स, ये पीडीएफ अपलोड मिल जाएगी। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.